हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। स्टूडेंट फाइनली जो है बिहार मेडिकल UGMAC का जो रजिस्ट्रेशन काउंसलिंग जो है वो स्टार्ट हो चुका है, चॉइस फिलिंग जो है वो स्टार्ट हो चुका है। मेरा शेड्यूल बिजी था, इसकी वजह से मैं वीडियोस नहीं बना रहा था। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको अपना रैंक कार्ड जो है वो चेक करना है, काउंसलिंग का क्या शेड्यूल है। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे स्टेप बाय स्टेप जो है वो चॉइस फिलिंग करनी है, कैसे आप चॉइस फिलिंग करेंगे कि आपका जो कम रैंक होने के बावजूद भी आपका सीट अलॉटमेंट हो जाएगा, और सारा प्रोसेस जो है, सारा डाउट जो है वो आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट,
बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका काउंसलिंग के बाद हमें मैसेज आता है कि सर मेरा रैंक अच्छा था, मुझे कॉलेज नहीं मिला। एक स्टूडेंट है उसका रैंक ख़राब था, उसको एडमिशन जो है वो मिल गया। तो स्टूडेंट यहाँ पे क्या होता है कि रैंक बेस जो एक काउंसलिंग है ना, रैंक बेस काउंसलिंग के थ्रू अगर आप गुजरते हैं तो मिस कम रैंक होने के बावजूद भी आपका एडमिशन हो सकता है। तो रैंक बेस काउंसलिंग होता है कि आपके रैंक के हिसाब से कौन सा कॉलेज मिलेगा, कौन सा ब्रांच मिलेगा। अगर आप इस तरीके से चॉइस फिलिंग करते हैं तो आपका एडमिशन जो है वो हो सकता है। इसी को देखते हुए हमारे एक्सपर्ट की टीम ने एक व्हाट्सएप नंबर जारी किया है। जो भी बच्चे काउंसलिंग सपोर्ट लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप का डिटेल है, आप लोग कांटेक्ट करके पेड काउंसलिंग गाइडेंस लेकर के काउंसलिंग करवा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको काउंसलिंग के बारे में नॉलेज नहीं होता है कि कैसे काउंसलिंग करना है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे चॉइस फिलिंग करनी है, सीट अलॉटमेंट में क्या करना है, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा। बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो एडमिशन ले लेते हैं, उसके बाद उनका एफिलिएशन खत्म हो जाता है। जैसे कि आप बिहार में देखिए, एक MBBS का कॉलेज था RDGM college Muzaffarpur, उसमें एडमिशन के बाद उसका एफिलिएशन रद्द कर दिया गया था। वहीं देखिए दयानंद BMS college एक था जिसमें 29 बच्चों को फायर कर दिया गया था क्योंकि वो नीट क्वालिफाई नहीं थे। सभी लोग जानते हैं कि अगर आप नीट क्वालिफाई नहीं हैं तो किसी भी मेडिकल कोर्स में एडमिशन नहीं ले सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो स्टूडेंट को पहले नहीं पता होती है और बाद में एडमिशन के बाद उनको प्रॉब्लम हो जाता है।
जिस भी स्टूडेंट को बिहार के MBBS, BDS, वेटनरी साइंस और एनिमल हस्बेंड्री जैसे कोर्स में एडमिशन लेना है, नीट के बेस पे फॉर्म ऑनलाइन किए थे, उनका जो रैंक कार्ड है वो आ चुका है। और जो स्टूडेंट BMS, BHMS वाले हैं उसका आयुष से काउंसलिंग होगा, उसका भी नोटिफिकेशन आएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सारा अपडेट जो है वो आप सबों को मिलता रहेगा। TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। रैंक कार्ड चेक करने के लिए आपको BCEC के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। यहाँ पर देखिए रैंक कार्ड ऑफ UGMAC 22। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे कर देना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक पोर्टल जो है वो खुलेगा, जिसमें आपको अपना UGMAC आईडी और डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। UGMAC आईडी आपने जो नीट का फॉर्म फिलअप किया था UGMAC मैक का, जो जिस पर कंफर्मेशन पेज होगा उस पर आपका UGMAC आईडी जो होगा वो इंटर होगा। और डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद जैसे ही आप शो रैंक, रैंक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जो आपका रैंक है वो शो हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, आपके रैंक पर दो रैंक लिखे रहेंगे, एक अनरिजर्व रैंक रहेगा और एक आपका कैटेगरी रैंक रहेगा। अगर आप एस एम क्यू कोटा से बिलोंग करते हैं तो आपका एस एम क्यू कोटा भी लिखा रहेगा। ठीक है, एस एम क्यू कोटा होता है, डिफेंस कोटा होता है। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पे अनरिजर्व जो स्टूडेंट जनरल से बिलोंग करते हैं उनके रैंक कार्ड पर सिर्फ you are rank होगा। जो स्टूडेंट किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो you are rank के साथ साथ उनके रैंक कार्ड पर जो है वो कैटेगरी रैंक भी लिखा रहेगा और उनकी काउंसलिंग जो होगी कैटेगरी रैंक से ही काउंसलिंग होगी। ठीक है, ये हो गया रैंक कार्ड। तो चलिए हम चलते हैं काउंसलिंग शेड्यूल की तरफ। तो ये जो नोटिस है बीसीईसी ने इस काउंसलिंग शेड्यूल में इसको जारी किया है। स्टेप बाय स्टेप इसको समझिएगा। अगर आप इसको अच्छे से नहीं समझते हैं ना तो आपको काउंसलिंग में प्रॉब्लम आ सकती है और आप एडमिशन लेने से वंचित हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे कहा गया है कि rank card by submitted their UGMAC ID and date of birth. Rank card कैसे डाउनलोड करना है वो मैंने बता दिया है। उसके बाद after downloading rank card, rank card download करने के बाद choice filling all eligible candidates are required on link counselling portal on UGMAC 2022। ठीक है, आपको अपना रैंक कार्ड डाउनलोड करने के बाद काउंसलिंग पोर्टल पर जाकर के चॉइस फिलिंग जो है वो करना है। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताएंगे कैसे चॉइस फिलिंग करना है जिससे आसानी से सीट अलॉटमेंट हो जाए, वो भी हम आपको ट्रिक बताएंगे। ठीक है, इस वीडियो में हम सारी चीज़ों को अच्छे से समझ लेते हैं जैसे आपको आगे जाकर के परेशानी ना हो। देन नीचे कहा गया है for choice filling candidate do registration and password. Registration and password से आपको चॉइस फिलिंग करना होगा। अगर आप चॉइस फिल करने के बाद चॉइस लॉक कर देते हैं तो ओटीपी से आप चॉइस जो है अनलॉक भी कर सकते हैं नया चॉइस फिल करने के लिए। देन आपको कुछ बातों को ध्यान में रखना है। Registration for choice filling, choice locking process will be done through OTP की। ओटीपी के थ्रू सारी चीज़ें होंगी। List of finally filled in choice send candidate to registered mobile और बिफोर अलॉटमेंट। ठीक है, देखिए list of finally fill in choice जो है उसको अलॉटमेंट जो आप चॉइस फिल करेंगे उसको आप आपके ईमेल और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा। अलॉटमेंट रिजल्ट जो है वो भेजा जाएगा आपके मोबाइल पर। Seat allotment will be done on merit cum जो होगा वो 4/11 को आएगा। ये सारी चीज़ें तो हो गई। ठीक है, उसके बाद हम नेक्स्ट बढ़ते हैं।
ये हो गया फर्स्ट। देखिए, in case candidate in allotted seat during first second round, seat will be report physically at reporting centre for document verification. After document verification if found eligible take admission up upgradation for go free exit as program given below rule. ठीक है, आप फ्री एग्जिस्ट भी कर सकते हैं, कि कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए, all eligible candidate are advised to log in their account in schedule period time and personally allotment, allotment letter. If candidate not satisfied in the allotment, uh, shall upgrade yes in the process of downloading the provisional allotment order. Student, एक बात मैं और बता दूं कि सेकेंड राउंड में आपको चॉइस फिलिंग का करने का मौका जो है वो नहीं मिलेगा। देखिए, देखिए सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग का करने का मौका जो है वो नहीं मिलता है आपको। और नीचे मैं अच्छे से समझाता हूं आपको, आप इस जो शेड्यूल है काउंसलिंग शेड्यूल को अच्छे से समझ लीजिए। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, public of merit list on board, merit list आ चुका है। रैंक कार्ड कैसे डाउनलोड करना है वो मैंने आपको बता दिया है। Seat matrix on website, seat matrix पे भी वीडियो हमने बना दिया है कि किस कॉलेज में किस कोर्स के लिए कितना सीट खाली है। उस वीडियो को अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जा कर के देखिए। चॉइस फिलिंग जो है वो स्टार्ट हो चुका है, कैसे चॉइस फिलिंग करना है वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। उसके बाद last date of online registration and choice filling का 30 तारीख तक है। फर्स्ट राउंड जो सीट अलॉटमेंट होगा वो 4/11 को होगा। अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के बाद 4 तारीख से 8 तारीख तक आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है फर्स्ट राउंड के लिए, ठीक है। उसके बाद free document verification admission first round, free exit from first round. अगर आप, ए, अलॉटमेंट हो जाता है, अगर आप एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं तो 5 तारीख से 12 तारीख तक आप फ्री एग्जिस्ट जो है वो miss free exit miss admission जो है वो कैंसिल करवा सकते हैं। Starting date of online choice filling for seat allotment second round, sorry पिछले साल तक क्या था कि सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग नहीं होना था, ठीक है स्टूडेंट। इस बार क्या है कि सेकेंड राउंड में भी आपका चॉइस फिलिंग होगा, सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग होगा। मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया था, ठीक है, उसके लिए सॉरी। सेकेंड राउंड में भी आपका चॉइस फिलिंग होगा। पिछले साल तक सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग नहीं होता था, फर्स्ट राउंड के चॉइस फिलिंग पर ही सारी चीज़ें होती थी। तो इस बार, अ, आप लोगों को मौका मिला है चॉइस फिलिंग का, लॉगिन करके चॉइस फिलिंग कर सकते हैं सेकंड राउंड में। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आएगा उस पर सारा अपडेट जो है वो आप सबों को मिल जाएगा। उसके बाद last date of, uh, choice filling and choice locking का 16/11 तक होगा। सेकेंड राउंड का सीट अलॉटमेंट 19 तारीख को आएगा। अलॉटमेंट लेटर आपको आने के बाद 20 से 22 तारीख तक अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो सेकेंड राउंड के लिए करवा सकते हैं। जिनको कॉलेज पसंद नहीं आता है वो अपग्रेड जो है वो करवा सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद जो भी बच्चे फ्री एग्जिट लेना चाहते हैं, एडमिशन के बाद अपना एडमिशन कैंसिल करवाना चाहते हैं, तो फ्री जो है वो एडमिशन कैंसिल करवा सकते हैं। देखिए, if candidate take free exit then give choice shall be null and void full if they want to participate in second round of counselling fresh if fix period. यहाँ कहा गया है कि जो बच्चे एग्जिट करना चाहते हैं वो अपना चॉइस जो है वो नल रखेंगे, ठीक है। Candidate are advised to go through UGMAC prospectus in detail. Course wise, college wise fee structure of private medical college are already available on Bihar board के ऑफिशियल वेबसाइट पर। प्राइवेट कॉलेज का फी स्ट्रक्चर जो है वो दिया गया है। अगर आप एडमिशन ले लेते हैं, अगर आपको फी स्ट्रक्चर नहीं पता है, बहुत ज़्यादा फी है, 55 लाख से प्लस का इसका पूरा पैकेज है प्राइवेट कॉलेज का, 55 लाख, ठीक है, MBBS का। अगर आपको फी स्ट्रक्चर नहीं पता है, आपका पैसा फंस जाता है तो वो वापस नहीं होगा। आप अपना फी स्ट्रक्चर जो है वो जा करके देख लें, ठीक है। काउंसलिंग में कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा उसके ऊपर भी आने वाले वीडियोस में हम बात करेंगे। फाइनली यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं। नीट का ओरिजिनल एडमिट कार्ड लगेगा, रैंक कार्ड लगेगा UGMAC का, उसके बाद नीट का रिजल्ट लगेगा, प्रिंट ऑफ चॉइस स्लिप जो आप चॉइस लॉक करेंगे, 3 कॉपी अलॉटमेंट ऑर्डर का लगेगा, टेंथ ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट लगेगा, मार्कशीट, उसके बाद कास्ट रेजिडेंस सर्टिफिकेट लगेगा, 6 copy of NEET admit card लगेगा, आधार कार्ड का कॉपी लगेगा, पार्ट ए पार्ट बी लगेगा, cheque slip biometric form BCC के ऑफिशियल वेबसाइट पर आएगा, वो यहाँ पे डाउनलोड सेक्शन में आएगा। जब काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगा ना तो यहाँ पे डाउनलोड सेक्शन में आ जाएगा। उसके बाद आपका जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, फिजिकली हैंडीकैप EWS, तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको देना है, ठीक है। अब जिस कैटेगरी से एडमिशन लेंगे उसका आपको सर्टिफिकेट जो है वो आपको देना होगा, नहीं तो आपका एडमिशन जो होगा वो कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अगर रिपोर्टिंग के समय आपको अगर गवर्नमेंट कॉलेज में लेते हैं तो एडमिशन चार्ज देना होगा, और प्राइवेट कॉलेज के लिए आपको जो होता है बॉन्ड के माध्यम से, डीडी के माध्यम से आपको फी जो होगा वो एडमिशन के समय कुछ पेमेंट करना होगा। उस पर भी आने वाले वीडियोस में हम बात करेंगे। चलिए, होप कि आप सबों को वीडियो पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम कट ऑफ के ऊपर वीडियोस आने वाला है, चॉइस फिलिंग कैसे करना है उसके ऊपर पूरा वीडियो जो है वो आने वाला है। आप लोग इंतज़ार कीजिए कुछ घंटों का, आप सबों के पास हर एक अपडेट होगा। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कोई डाउट होता है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। एक बात और, जो भी बच्चे हमारे एक्सपर्ट से काउंसलिंग कराना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आपको अपना रैंक कार्ड भेज के पेड काउंसलिंग करवाना है।
स्टूडेंट, पेड काउंसलिंग में बहुत सारे सपोर्ट जो है वो आपको दिए जाएंगे। हमारे एक्सपर्ट टीम की तरफ से आपका चॉइस फिलिंग किया जाएगा, हर एक चीज़ किया जाएगा। देखिए, चॉइस फिलिंग तो कोई भी कर लेगा, कॉलेज सेलेक्ट तो कोई भी कर लेगा, अगर आपकी रैंक के हिसाब से कौन सा कॉलेज मिलेगा अगर ये आपको पता है, उस तरीके से अगर आप चॉइस फिलिंग करते हैं, फर्स्ट राउंड में क्या करना है, आपको कॉलेज अलॉटमेंट कराना है। सेकेंड राउंड में आप उस कॉलेज को अपग्रेड भी कर सकते हैं। अगर आपका कॉलेज अलॉटमेंट ही नहीं होगा तो आप अपग्रेड कैसे करेंगे? तो ऐसे में क्या करना है, अगर आपका ज़्यादा रैंक है तो पहले कोशिश करनी है सीट अलॉटमेंट करवाने का, देन आप उसको अपग्रेड करके अच्छे कॉलेज में जा सकते हैं। अगर आपको ये पता है तो आपको सीट अलॉटमेंट में आसानी होगी। जो भी बच्चे पेड काउंसलिंग सपोर्ट लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे एक्सपर्ट टीम का कॉन्टैक्ट डिटेल है, पेड काउंसलिंग सपोर्ट लेकर के काउंसलिंग करा सकते हैं। हर एक अपडेट, हर एक जानकारी हमारे हमारे एक्सपर्ट जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। कहीं कहीं प्रॉब्लम, कहीं कोई प्रॉब्लम होगी तो आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मिनिमम चार्ज में आपको पूरा सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय।